दोस्तों नवश्कार वजूश स्वागत है दोस्तों अब तक का सबसे बड़ा और महत्पूर्ण अपडेट मावला अतिथी सिच्छकों को लेकर है अतिथी सिच्छक और आगनवाडी कारता सहाई काओं के लिए अब तक का सबसे इंपोर्टन अपडेट है मद्द परदेश के सरकारी स्कूलों पर अतिथी सिच्छक लंबे समय से काम करते हैं इनका मानदे बहुत कम होता है मजदूरी के बराबर इनको मिलता है लेकिन वह भी इनको समय से नहीं मिल पाता है इस बार तो हाद ही हो गई परदेश में नई सरकार है नए मुक्षमंत्री ह लेकिन उनके द्वारा अतिथी सिच्छकों के लिए चार से पांच माय का बजट ही जारी नहीं किया गया है अतिथी सिच्छकों के मानदे बेतन को लेकर यह जो अपडेट आपको दिखाएंगे यह अब तक का सबसे बड़ा और महत्पूर्ण अपडेट है क्योंकि मद्द अपडेट है दैनिक भासकर के अखवार में चपी एक खवर आपको चौका देगी कि मद्द प्रदेश में इस तरह से हाल बेहाल है नई सरकार है सरकार के नुमाइंदे जो मंत्री विधायक है उनका बेतन एक तारीक को आ जाता है और पेंसिन आ जाती है लेकिन जो रियल मे यहां पर आतिती सिच्चा का आगनवाडी कार करता है वह है चार पांच माह से इस तरह से अपने बेतन मांदे को लेकर लगातार सरकार और अधिकारियों की ओपर निगाहों आसा भई निगाहों से इनकी तरफ देख रहे हैं बजट सर्थ के पहले ही बजट का अभाव यहा करता है साहिका उनको तीन माहीने से मांदे नहीं मिला आप सो सकते हैं जो दाबे हैं कितने जादे खोखले मदप्रदेश में कार करताओं ने कहा है कि जुम्मेदार इस पश्ट जवाब देने को तयार नहीं है जुलाई में नव नियुक्ति सिच्कों को एक बार भी जारी युलाई है कि जुलाई दुहजर 23 में जो नहीं प्रवल इस शुरू हो गया और यहां पर नहीं मिला पूरा आप्डेट आपको बताएंगे अब इतना रहेंौ इसको शेयर और वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करेगा मद्दप्रदेश का बजट सत्र साथ फरवरी से सुरू होने बाला है जिसमें सरकार अपरेल से जुलाई 2024 तक के लिए लेका नुदान प्रस्तूत करेगी साथ ही 2023-2024 के लेंदितिय अनुपूरक बजट भी प्रस्तूत होगा वही 2024-2025 का बजट मानसूत्र में होने की बात कही जा रही है इधर बजट सत्र के पहले ही बजट का आभाव होने लगा है ये कैसा बजट सत्र है? बजट ही नहीं है तो बजट सत्र की इस चीज़ का एक बड़ा सवाल बनता है फिर भी यहां पर उमीद है यहीं वजट है कि ने निहालों को भी सवार्दे बाले आतिकी सिच्चा के और अगनवाड़ी करकरता सहाईकाओं को तीन से चार माह बीतने के बाद भी मान्दे नहीं मिल पाया हुगा है इन लोगों की ग्रहस्ती चार माह से उधारी पर चल रही है जिम्मेदार भी इस बात को अजान बने हुए हैं लेकिन विकास खंड के जवाबदार जो अधिकारी हैं उनका कहना है कि जब आवंटन ही नहीं हो रहा है तो मान्दे कहां से हम जारी कर दी उनका भी कहना ठीक है जब उनके पास उपर से बजट सरकार की तरफ से नहीं दिया गया लोग तिछण की तरफ से नहीं दिया गया चार पांच माह से तो हम कहां से दे दे पढ़ाने के साथ अधिदी सिचेक भी अलोग का भी कार कर रहे हैं फिर भी मान्दे नहीं मिल रहा म कि अगर हम बात करें हजारों की संख्या में अगर बाड़ी है अलग अलग जिलों का हाल पुल मद्ध प्रदेश का यही हाल है वहीं यहां पर देख सकते हैं कि बरतमान में जो आतिथी सिच्छे के बेलों का कार कर रहे हैं कारकरता का नाम जोडने और सोधन कार में लगा स्कूलों की अगर हम आतिथी सिच्छक का कर रहे हैं जो सिच्छन विवस्ता को पट्री पल लाया जाता है वहीं विकास खंड महीं लगबग 200 से अधिक आतिथी सिच्छक हैं जो सिच्छा विवस्ता को समाले हुए लेकिन इन 38 को बीटे स्वितंबर 2030 के बाद से मांदे नहीं मिला किता एक गंभीर आरोप है प्रदेश की सरकार पर चार माहे से यह लोग मांदे का इंतिजार कर रहे हैं तरहीं सिचकों ने अभी बताया कि सितंबर तक उन्हें मांदे दिया गया था जो बर्ग एक में 9000 बर्ग दो में 7000 बर्ग तीन में यहां पर 5000 रुपय था लेकिन इसके बाद सिरास सरकार ने मांदे को दुगना करने की उसके आदे जारी हो गए उसके बास से ही अब तक कुल मिला कि आप समझ लें कि प्रदेश में बजट सत्र तो फैर लेकिन बजट नहीं है पैसा नहीं है और सरकार के दावे यही है कि हमारे पास रास की कमी नहीं है पैसे की कमी नहीं है तो यह आखिर इतना उधाल लेते हैं एक बड़ा सवाल है कि यह जाता कहा है कि इसकी बड़ा अपडेट है कि 4-5 माए हो गए और कई भी भागुत करमचारियों को यहां पर अपने मान दे के लिए लगातार आवाज लगाने ही पड़ती है अगर चैनल पर नए है तो चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर लें वीडियो को ज़्यादा लाइक और शेयर कर दें मिलेंगे वीडियो पर लेटेस्ट अबेट के साथ